अगर आप बची हुई रोटियों को फेंक देते हैं तो आज के बाद आप रोटियों को बिल्कुल ना फेंकें, क्योंकि उनसे तैयार हो जाता है एक हेल्दी और टेस्टी नाश्ता। मॉर्निंग ब्रेकफास्ट हो या फिर हो इवनिंग स्नैक्स, हर टाइम के लिए ये एकदम परफेक्ट नाश्ता है। घर में बच्चों से लेके बड़ों तक सबको बहुत बहुत पसंद आता है।
तो चलिए साथ में मिलके आज की इस स्पेशल रेसिपी को बनाना हम लोग शुरू कर लेते हैं।
सबसे पहले तैयार कर लेते हैं बैटर। तो एक बाउल में मैंने डाला है एक कप बेसन। साथ ही साथ इसमें हम आधी प्याज को कद्दूकस करके डालेंगे। ध्यान रखें प्याज को कद्दूकस ही करें, काट के ना डालें। साथ ही साथ इसमें हम चार से पाँच लहसुन की कलियों को भी कद्दूकस कर लेते हैं। एक हरी मिर्च, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच अजवाइन, एक चौथाई चम्मच हींग, आधा चम्मच नमक और अब डाल देते हैं खूब सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और अब हमें पानी डालकर इसका पेस्ट तैयार करना है। तो जिस तरीके का पेस्ट हम पकौड़ी बनाने के लिए बनाते हैं तो उसी तरीके की कंसिस्टेंसी वाला पेस्ट हमें तैयार करना है। पानी इकट्ठा ना डालें, नहीं तो पेस्ट लूज़ हो जाएगा और लूज़ हो जाएगा तो नाश्ता हमारा अच्छे से नहीं बनेगा। पेस्ट हमारा बन गया है। अब ली है मैंने यहाँ पर ये बची हुई रोटियाँ। ये मेरी रात की रोटियाँ बच गई थी, मैं उनका इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो फ्रेश रोटी बनाकर उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये जो पेस्ट है ना बेसन का, इसको हमें रोटी के एक साइड अच्छे से लगा देना है। लगाने में कंजूसी बिल्कुल ना करें, प्रॉपर तरीके से रोटी को अच्छे से कवर करें। रोटी के ऊपर बेसन अच्छे से लपेटने के बाद अब मैंने पैन को गरम कर लिया है और इसमें डाला है आधा चम्मच तेल और तेल को फैला लिया है। और अब हमें इसके ऊपर रोटी रखनी है। तो जिस तरफ से हमने पेस्ट लगाया है उसी तरफ से हम रोटी ऐसे रखेंगे और दूसरी तरफ भी हम बेसन के पेस्ट से रोटी को अच्छे से कवर कर देंगे। तो पूरी रोटी को हमें अच्छे से कवर कर लेना है। और कवर करने के बाद अब हम थोड़ा सा तेल लेंगे, लगभग एक चौथाई चम्मच, और ऐसे फैला देंगे और पैन को थोड़ा सा हिला देंगे जिससे कि तेल चारों तरफ अच्छे से फैल जाए। ये जब नीचे से सिक जाएगा तो इसको हम पलट देंगे। ये देखिए नीचे से सिक चुका है तो इसको मैंने ये पलट लिया है। और पलटने के बाद लगभग एक मिनट तक इसी तरीके से हम दूसरी तरफ भी इसको सिकने के लिए छोड़ देंगे। ये नाश्ता हमारा नीचे से सिक चुका है तो इसको हम फिर से पलट लेंगे। ऐसा हमें बार-बार करना है, बीच-बीच में एक से दो बार इसको उलट पलट देना है जिससे कि जो हमारा हमने इसमें पेस्ट लगाया है वो अच्छे से सिक जाए। ये हमारा नाश्ता खाने के लिए रेडी हो गया है। इसको निकालेंगे हम पैन से बाहर और इसी तरीके से और नाश्ता बना के हम रख लेते हैं।
तो ये मैंने यहाँ पर दो रोटियों का नाश्ता बना के रेडी करके रख लिया है। आप चाहे तो इस नाश्ते को ऐसे ही खा सकते हैं, पर मैं यहाँ पर कर रही हूँ पिज़्ज़ा कटर की मदद से इसके ऐसे बराबर बराबर भाग। और ऐसा करके आप इनको लंच बॉक्स में बच्चों को पैक करके भी देख सकते हैं। ये देखने में भी अच्छा लगता है और खाने में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। सर्व करेंगे इनको हम टमाटो केचप के साथ। आप चाहे तो किसी भी चटनी के साथ खा सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर ट्राई करें। मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। नमस्ते।